नारायण विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णुः प्रचोदयात्। अर्थात जिनका सुंदर मुखमंडल है, श्री हरि नारायण जो श्रेष्ठ बुद्धि के धारक हैं, ऐसे श्री हरि वासुदेव जो सर्वस्व हैं, ऐसे श्री हरि विष्णु सर्वव्यापी मुझे अपनी शरण में ले। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। हरे कृष्णा। प्रिय भक्तगणों, आज के वैशाख माह कथा महिमा में आप श्रवण करेंगे कि किस प्रकार जल का दान ना करने से एक श्रेष्ठ राजा को मरने के बाद छिपकली का जन्म लेना पड़ा और उसका उद्धार कैसे हुआ। तो आइए सुनते हैं आज की दुर्लभ पौराणिक कथा में। प्रिय भक्तगणों, यदि आपने बाकी के वैशाख माह कथा महिमा को नहीं सुना है तो जब भी समय मिले उसे अवश्य सुन लीजिएगा। पुराणों में कहा गया है कि वैशाख माह में कथा महिमा को सुनने से और नियमों का पालन करने से मनुष्य के सभी तरह के दुख दूर हो जाते हैं और मोक्ष का मार्ग सुगम होता है। कहते हैं कि मनुष्य अपने जीवन भर में न जाने कितने अपशब्द सुनता है और कहता है। ऐसे में भगवान श्री हरि विष्णु नारायण के कथा महिमा को सुनना सभी पापों को भस्म कर देने वाला होता है। इसलिए अपने तन मन के शुद्धि के लिए भगवान विष्णु की कथा को अवश्य ही श्रवण करना चाहिए। तो आइए श्री विष्णु भगवान का ध्यान करते हुए कथा का रसपान करते हैं। नारद जी राजा अमरीश से बोले, हे राजाओं में श्रेष्ठ, जो लोग थके हुए राही को जल नहीं पिलाते वे नीच पक्षी का जन्म पाते हैं। इस संबंध में मैं तुम्हें एक पुरातन कथा सुनाता हूँ। इसमें एक ब्राह्मण और उसके घर की छिपकली की कथा है। पुराने समय में हेमांग नामक एक राजा था। वह इक्ष्वाकुवंशी राजा बहुत ही धर्मात्मा, जितेंद्रिय तथा ब्राह्मण भक्त था। पृथ्वी पर जितने रज कण हैं, उस राजा ने उतनी गायें ब्राह्मणों को दान दी थी। वह हर प्रकार से ब्राह्मणों को संतुष्ट रखता था। उसने अनगिनत यज्ञ किए। उसके यज्ञ की कुशाओं से पृथ्वी पट गई। भूमि दान, स्वर्ण दान, अन्न दान आदि जो भी दान है उस राजा ने सभी तो किए, परंतु जल दान नहीं किया। एक बार वशिष्ठ ऋषि उसके राज्य में पधारे और राजा को जल दान करने की सलाह दी। तब स्वयं को अधिक चतुर समझने वाला राजा इस प्रकार बोला, हे ऋषि श्रेष्ठ, पर जो वस्तु बिना मूल्य के सबको प्राप्त है उसका दान करने से क्या फल मिलेगा? जो वस्तु हर किसी को नहीं मिल पाती उसको देना ही पुण्य है। ऐसे तर्कयुक्त वचन राजा ने कहे, परंतु जल दान नहीं किया। और दान भी उन ब्राह्मणों को करता था जो लूले लंगड़े दरिद्र और अज्ञानी थे। वह वेद पाठी, तत्वज्ञानी तथा ब्रह्मावादियों को दान नहीं देता था। उसका कथन था कि प्रसिद्ध ब्राह्मणों को तो सभी दान देते हैं, परंतु ये अपाहिज दरिद्र बुद्धिहीन, जीविका विहीन बेचारे हर प्रकार के वस्तु के अभाव में दुख भोगते हैं, सो मेरा दान तो इन्हीं के निमित्त है। इस तरह वह दुर्बुद्धि राजा कुपात्रों को ही दान करता रहा, जिसके कारण वह तीन जन्मों तक पक्षी योनि को प्राप्त हुआ। फिर एक जन्म में गिद्ध और सात जन्मों में कुकुर बना। तत्पश्चात उसे छिपकली का जन्म मिला। छिपकली के योनि को प्राप्त कर वह राजा मिथिलापुरी के राजा श्रुति कीर्ति के महल के दरवाजे की चौखट पर सत्तासी वर्ष तक कीड़े खाता हुआ रहा गया। संयोग से एक दिन राजा श्रुति कीर्ति के घर श्रुति देव नामक मुनि आए। राजा मुनि को देखकर बड़ा प्रसन्न हुआ। उसने अर्घ देकर गुरु के चरण धोए तथा उसके चरणामृत को जब अपने मस्तक पर छिड़का तो वह जल छिपकली के ऊपर भी पड़ गया। उस जल के प्रभाव से छिपकली को अपने पूर्व जन्मों का ज्ञात हो गया। तब अपनी पूर्व योनि के दुख से दुखित हो वह छिपकली त्राही त्राही करती हुई यह कहने लगी, हे मुनिराज, आप मेरी रक्षा करें। छिपकली के मुख से मनुष्य की वाणी सुनकर मुनि आश्चर्यचकित रह गए और उस छिपकली से बोले, तो कौन है? तू शोकाकुल होकर इस प्रकार विलाप क्यों कर रही है? तू इस योनि को कैसे प्राप्त हुई? तू अपनी कथा कह, मैं तुझे इस योनि से मुक्त कराऊंगा। मुनि के सांत्वना देने वाले इन वचनों को सुनकर वह छिपकली बोली, हे मुनिराज, मैं इक्ष्वाकु वंश का हेमांग नामक राजा था। पूर्ण वेदज्ञ, धर्मनिष्ठ तथा ज्ञानी भी था। मैंने अनगिनत गौवें दान की थी, अनगिनत यज्ञ किए, कुएं तालाब खुदवाए, बाग लगवाए, सब प्रकार के दान किए, धर्मपूर्वक प्रजा का पालन किया। परंतु फिर भी मैं दस जन्मों तक चातक, गिद्ध तथा कुत्ते की योनि पाकर अब बारहवें जन्म में छिपकली की योनि में आ पड़ा हूँ। आपके आगमन पर अभी जब राजा ने आपका चरणामृत लेकर अपने ऊपर छिड़का तो उसकी एक बूंद मेरे ऊपर भी पड़ गई। उसके पड़ने से ही मुझे सब जन्मों का स्मरण हो आया। हे ब्राह्मण श्रेष्ठ, अब आप मेरे दुखों का कारण बताइए कि किस पाप के फलस्वरूप मेरी यह दशा हुई है। छिपकली का वृत्तांत सुनकर मुनि ने ज्ञान नेत्रों से उसके पूर्व जन्मों पर दृष्टि डाली और सब कुछ जान लेने के बाद इस प्रकार कहना शुरू किया, हे छिपकली, मैं तेरी इस दशा का कारण बताता हूँ। तूने राजा के शरीर में दान, धर्म, यज्ञ आदि तो सब किए, किंतु विष्णु के प्रिय मास वैशाख में जल का दान नहीं किया।
तूने जल को पेय पदार्थ समझकर भी इसका महत्व नहीं समझा। इसके अतिरिक्त तूने सुपात्रों को भी दान नहीं दिया। तेरे दान के पात्र सब हीन व्यक्ति ही रहे। सुगंध से भरपूर सुंदर फूल वाले कांटेदार गुलाब की कोई पूजा नहीं करता। पीपल का वृक्ष ही पूज्य है। तुलसी की पूजा सब करते हैं, बेरी कटेरी को कोई नहीं पूजता। इसी प्रकार अनाथों की भी पूजा नहीं होती। हाँ, उन पर दया की जाती है। ये दया के पात्र हैं, पूजा के नहीं। अतः वेद पाठी, तपस्वी, ज्ञानी, शास्त्रों के पारंगत जानने वाले ही पूजन के योग्य हैं। इनमें ज्ञानी भगवान को अधिक प्रिय हैं, अतः पूज्यों के भी पूज्य हैं। ऐसे अज्ञानियों की अवहेलना करने वाला मनुष्य पाप का भागी बनता है। तीर्थ स्नान एवं मूर्ति पूजा भी तत्काल फलदायक नहीं होता, किंतु ज्ञानी महात्माओं के तो दर्शन मात्र से ही मुक्ति मिल जाती है। हे इक्ष्वाकु वंशज, तूने तो अब दोनों ही कर्म त्यागे हैं, अर्थात न तो जल दान किया, न ही ज्ञानी महात्माओं तथा वेद पाठियों का आदर ही किया। इसी कारण तो इस दुर्दशा को प्राप्त हुआ है। हे राजन, मैंने जो वैशाख मास में पुण्य किया है उसका फल मैं तुझे दूंगा। यह कहकर मुनिवर ने जल हाथ में लिया। अपने पुण्य के फल का संकल्प करते हुए उसे छिपकली पर छिड़क दिया। उस जल के प्रभाव से राजा ने छिपकली की देह त्याग कर सब पापों से मुक्त हो दिव्य शरीर प्राप्त किया। फिर सबके देखते ही देखते उसके लिए आकाश से विमान भी आ गया। तब वह राजा मुनि के हाथ जोड़कर परिक्रमा कर आज्ञा ले विमान में चढ़ गया। जब विमान स्वर्ग को चला तब देवता स्तुति करके उस पर फूल बरसाने लगे। फिर स्वर्ग में दस हजार वर्ष तक समस्त सुखों का भोग करने के बाद वह इक्ष्वाकु वंश में राजा काकुत्स्थ के नाम से उत्पन्न हुआ। वह राजा सात द्वीपों पर राज करता था। वह पुनः बड़ा ब्राह्मण भक्त, साधु सेवी और और परमार्थ ज्ञानी भी बना। वह न्यायपूर्वक राज्य करता था। एक दिन वशिष्ठ मुनि उसके राज्य में आए। उन्होंने उसे वैशाख माह के समस्त धर्म कर्म भी बतलाए। तब राजा ने मुनि के बताए अनुसार सभी कृत्य किए और सब पापों से छुटकारा पाकर विष्णु की सायुज्य मुक्ति प्राप्त की। यह वैशाख माह सब फलों को देने वाला है। इस पवित्र माह में जो मनुष्य यथाशक्ति दान धर्म करता है वह दीर्घ आयु होकर भगवान का प्रिय बनता है और सब पापों से छूटकर वैकुंठ लोक को जाता है।
आगे नारद जी ने राजा अमरीश से कहा, हे राजन, मिथिला का राजा श्रुति कीर्ति यह देखकर आश्चर्यचकित रह गया। फिर नम्रतापूर्वक हाथ जोड़कर श्रुति देव ऋषि से प्रार्थना करते हुए इस प्रकार बोला, हे महामुनि, यह कौन सा अद्भुत पुण्य है जिसके प्रभाव से छिपकली की योनि से राजा हेमांग की मुक्ति हो गई और उसके पाप नष्ट हो गए। कृपा इस धर्म का पूर्ण वृत्तांत मुझे बतलाइए। राजा की धर्म में ऐसी आस्था देखकर महात्मा श्रुति देव बड़े प्रसन्न हुए और राजा की बड़ी प्रशंसा करते हुए बोले, हे राजन, तुम धन्य हो, तुमने बहुत श्रेष्ठ कल्याणकारी प्रश्न किया है। हे राजन, मैं तुम्हें उन समस्त धर्मों के विषय में बतलाता हूँ जिसका यश पुराणों में गाया गया है और जिसके करने से प्राणी भव बंधन से छूट जाता है। वैशाख मास में मनुष्य के करने योग्य जो धर्म है और जिसके प्रभाव से राजा हेमांग की मुक्ति हुई, ये यह है: जल से भरा घड़ा दान करना, स्थान स्थान पर प्याऊ बनवाना, कुआं, तालाब, बावड़ी आदि खुदवाना, यात्रियों के विश्राम निमित्त धर्मशाला बनवाना, प्रतिदिन सूर्योदय से प्रथम ही स्नान कर लेना, तत्पश्चात भगवान विष्णु का विधि पूर्वक सुगंधित पुष्पों से पूजन करना, भगवान की कथा को श्रवण मनन करना, धूप से तपे हुए मार्ग पर चलने के कारण श्रम से थके हुए ब्राह्मणों की हवा करना, उन्हें विश्राम कराना तथा उन्हें ताप दूर करने वाले ठंडे पेय जैसे शरबत, लस्सी आदि पिलाना, धूप से बचने के लिए छतरी, जूता, खड़ाऊं आदि का दान करना, शहद, ईख, कपूर, चंदन आदि तापहारी वस्तु दान करना, गौओं को घास खिलाना, फल, दही, नैवेद्य, सैया तथा सुगंधित वस्तुएं दान करना, अन्न या भोजन का दान करना, दिन में न सोना तथा रात्रि शयन पृथ्वी पर करना, शरीर में तेल न लगाना, कांसे के बर्तन में भोजन न करें, पत्ते पर भोजन करना आदि। यह समस्त धर्म वैशाख माह में करने उचित हैं। जो प्राणी ऐसा नहीं करते वह हेमांग की भांति ही कष्ट पाते हैं। जो स्त्रियां ऐसा नहीं करती वे पति पुत्र आदि के सुख से वंचित रहती हैं। भूखे प्यासे को अन्न और जल का दान अवश्य करना चाहिए। न करने से पशु योनि प्राप्त होती है अथवा पिशाच बनकर भटकना पड़ता है। अतः हे राजन, अब तुम वैशाख मास में पीपल पूजने की कथा का श्रवण करो।
किसी नगर में एक राजा रहा करते थे। राजा की दो रानियां थीं। राजा की एक मुंह बोली बहन भी थी जो उन्हीं के पास रहा करती थी। राजा अपनी मुंह बोली बहन की सारी बात मानते थे। राजा की जो बड़ी रानी थी वह बड़ी ही धार्मिक थी। वैशाख के महीने में ब्रह्म मुहूर्त में उठती, स्नान ध्यान के बाद वह बड़ पीपल आंकड़े की पूजा करती थी।
छोटी रानी अपनी ननद की चापलूसी करती थी, क्योंकि वह सोचती थी कि राजा अपनी बहन की सारी बात मानते हैं और मैं भी इनकी बहन को खुश रखूंगी तो राजा मुझसे अधिक प्रेम करेंगे। इस कारण जब वैशाख का महीना आया तो बड़ी रानी बड़ पीपल आंकड़ा सींचने लगी। इसके लिए उसे महल से बाहर जाना पड़ता था। छोटी रानी यह सब देखकर ननद के पास गई और बोली, बाईसा, बड़ी रानी पता नहीं क्या जादू टोना करती हैं, दिन भर महल से बाहर रहती हैं। इस प्रकार वह बहन अपने भाई राजा के पास जाकर बोली, भाई, बड़ी रानी बड़ पीपल तथा आंकड़े की पूजा से जादू टोना करती है। आप सारे बड़ पीपल आंकड़े कटवा दो, जिससे वह जादू टोना नहीं कर सके। राजा ने बहन की बात मानकर अपने नौकर को भेजकर नगर के सारे बड़ पीपल कटवा दिए। यह सब बड़ी रानी को पता चला तो उसे बहुत ही दुख हुआ। समय बीतता गया। जब वैशाख का महीना आया तो बड़ी रानी वैशाख रविवार का व्रत करने लगी। उसने चूरमे के लड्डू बनाए, एक थाली में मोली, चावल, कुमकुम, कच्चा सूत, दीपक, गुड़ जल की झारी, मेहंदी, काजल, चीर, पूजा की सारी सामग्री ली और बड़ पीपल आंकड़े की पूजा करने के लिए महल से बाहर निकल गई। पूरे नगर में घूमी, परंतु उन्हें कहीं भी बड़ पीपल आंकड़ा दिखाई नहीं दिया। तो वह घूमते घूमते जंगल की तरफ निकल गई। वहां से उन्हें पत्थर के नीचे दबा हुआ एक छोटा आंकड़े का पौधा दिखाई दिया। उसे बहुत खुशी हुई। वहीं बैठकर आंकड़े की पूजा करना शुरू कर दिया। घी का दीपक जलाया, आंकड़े में झारी से जल सींचा, कुमकुम, चावल, मोली, काजल, गुड़ चढ़ाकर चूरमे लड्डू का भोग लगाया, कच्चा सूत बांधकर चीर ओढ़ाया। रानी ने राजा और प्रजा की खुशहाली की प्रार्थना की। इसके बाद वह अपने महल लौट गई। समय बीतता गया। राजा को शिकार खेलने का बहुत शौक था। इसी प्रकार एक दिन वह शिकार खेलने के लिए निकले। ज्येष्ठ का महीना आ गया था। बहुत तेज धूप थी, कोई शिकार भी नहीं मिला। राजा के सेवकों के पास जो कुछ भी खाने को था वह सब खत्म हो चुका था। पीने के लिए पानी भी नहीं था। वे सब तेज गर्मी में भूख और प्यास से बेहाल हो गए थे। राजा ने अपने सिपाहियों को आदेश दिया कि पेड़ पर चढ़कर देखो, आसपास कोई जल का स्रोत तो नहीं। सिपाही ने पेड़ पर चढ़कर देखा तो कुछ दूरी पर उसे पक्षी उड़ते हुए तथा कुछ जानवर आसपास घूमते हुए दिखाई दिए।
महाराज, कुछ ही दूरी पर पशु पक्षी उड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, वहां हमें पानी मिल सकता है। राजा अपने सिपाहियों के साथ उस स्थान पर पहुंचे। वहां घने आंकड़े का पेड़ और तालाब था। रानी ने जिस आंकड़े में जल सींचा, भगवान विष्णु की कृपा से वही आंकड़ा घना हो गया था और जल का तालाब बन गया था। राजा और उसके सिपाहियों ने शीतल पानी पीकर अपनी प्यास बुझाई, घोड़े को भी पानी पिलाया। राजा ने देखा कि वहां आंकड़े के पेड़ के पास चूरमे के लड्डू पड़े थे। उसको भूख लगी थी, इसलिए उसने वह लड्डू खाए और अपनी भूख शांत की। पर चूरमा खत्म ही नहीं हुआ। सबको बड़ा आश्चर्य हुआ। सबने कहा, किसकी श्रद्धा भक्ति के पुण्य प्रताप से हमें यहाँ भोजन व पानी मिलता है। फिर थोड़ी देर बाद आराम करने के बाद वे सब महल लौट गए। राजा ने अपनी दोनों रानियों से पूछा, तुम दोनों में से किसने आंकड़े की पूजा की? छोटी रानी ने मना कर दिया। बड़ी रानी ने कहा, मैं बैसाख के महीने में बड़ पीपल आंकड़े की पूजा करती हूँ, परंतु इस बार आपने बाईसा और छोटी रानी के कहने से सारे बड़ पीपल कटवा दिए। मुझे जंगल में छोटा सा आंकड़ा दिखाई दिया था तो मैंने उसकी पूजा की। अब राजा को सद्बुद्धि आ गई। पूरे नगर में ढिढोरा पिटवा दिया कि वैशाख के महीने में सभी श्रद्धालु अपने श्रद्धा अनुसार बड़ पीपल आंकड़े में जल सींचें व पूजन करें और सबके दुखों को दूर करेंगे, समृद्धि ऐश्वर्य का आशीर्वाद देंगे और सबके कष्टों को दूर करेंगे। तो बोलिए श्री विष्णु भगवान की जय। जय लक्ष्मी माता।
मातु लक्ष्मी करी कृपा, करो हृदय में वास, मनोकामना सिद्ध कर पुरहु मेरी काज। सिंधु सुता विष्णु प्रिय नत सिर बारंबार, रिद्धि सिद्धि मंगल प्रदे नत सिर बारंबार। यही मोर अरदास, हाथ जोड़ विनती करूं, सब विधि करूं सुहाव। जय जननी जगदम्बिका। सिंधु सुता माँ सुमिरो तोहि, ज्ञान बुद्धि विद्या दो मोहि। तुम समान नहीं कोई उपकारी, सब विधि पुरहु आस हमारी। जय जय जगत जननी अंबिका, सबके तुम ही हो स्वालंबा। तुम ही हो घट घट के वासी,
विनती यही हमारी खासी। जग जननी जय सिंधु कुमारी, दीनन की तुम हो हितकारी। बिनौ नित्य तुम्हारी महारानी, कृपा करो जग जननी भवानी। केहि विधि स्तुति करो तिहारी, सुधि लीजै अपराध विसारी। कृपा दृष्टि चितओ मन ओरी, जगत जननी विनती सुन मोरी। ज्ञान बुद्धि जय सुख की दाता, संकट हरो हमारी माता। क्षीर सिंधु जब विष्णु मथायो, चौदह रत्न सिंधु में पायो। चौदह रत्न में तुम सुख राशि, सेवा की जो प्रभु बनी दासी। जब जब जन्म जहाँ प्रभु लीन्हा, रूप बदलतः सेवा कीन्हा। स्वयं विष्णु जब नर तनु धारा, लीन्हु अवधपुरी अवतारा। तब तुम प्रकट जनकपुर माही, सेवा कियो हृदय पुलकाही। अपनायो तेहि अंतर्यामी, विश्वविदित त्रिभुवन की स्वामी। तुम सब प्रलय शक्ति नहीं आनी, कहतक महिमा कहूँ बखानी। मन क्रम बचन करे केवाई, मन इच्छित वांछित फल पाई। तजि छल कपट चतुराई, पूजहि विविध भांति मन लाई। और हाल में कहो बुझाई, जो यह पाठ करे मन लाई। ताहो कोई कष्ट न होई, मन इच्छित फल पावे फल सोई। त्राहि त्राहि जय दुख निवारिणी, त्रिविधि ताप भव बंधन हारिणी। जो यह चालीसा पढ़े और पढ़ावे, इसे ध्यान लगा कर सुने सुनावे। ताको कोई न रोग सतावे, पुत्र आदि धन संपत्ति पावे। पुत्रहीन और संपत्तिहीना, अंधा बधिर कोढ़ी अति दीना। विप्र बोलाय के पाठ कराओ, शंका दिल में कभी न लावो। पाठ करावो दीन चालीसा, ताकर कृपा करे गौरीशा। सुख संपत्ति बहुत सी पावे, कभी नहीं काहू की आवे।
बारह मास करे जो पूजा, ते ही सम अन्य और नहीं दूजा। प्रतिदिन पाठ करे मन माही, उस सम कोई जग में नाही। बहुविधि क्या मैं करो बड़ाई, ले परीक्षा ध्यान लगाई। करी विश्वास करे व्रत नेमा, होय सिद्धि उपजय उर प्रेमा। जय जय लक्ष्मी महारानी, सब में व्यापित जो गुण खानी। तुम्हरो तेज प्रबल जग माही, तुम सबको दयाल कहु नाही। मोहि अनाथ की सुधि अब लीजय, संकट काटी भक्ति मोहि दीजय। भूल चूक करी क्षमा हमारी, दर्शन दीजय दया निहारी। विन दर्शन व्याकुल अधिकारी, तुम ही अक्षत दुख सहते भारी। नहीं मोहि ज्ञान बुद्धि है तन में, जग जानत हो अपने मन में। रूप चतुर्भुज करके धारण, कष्ट मोर अब करहु निवारण। कही उपकार मैं करो बड़ाई, जान बुद्धि मोहि नहीं अधिकाई। रामदास अब कहाई पुकारे, करो दूर तुम विपति हमारी। त्राहि त्राहि दुख हरणि हरो, बेग सब त्रास। जयति जयति जय लक्ष्मी करो, शत्रुवन का नाश। रामदास धरि ध्यान नित, विनय करत कर जोर। मातु लक्ष्मी दास कर, करहु दया की कोर। जय माता लक्ष्मी। ओम नमः शिवाय। प्रिय भक्तगणों, पूरी कथा व आरती सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।